एक हर रोज हम एक चर्चा का विषय किया करेंगे, एक टॉपिक हर रोज हम क्लियर किया करेंगे। और आज का हमारा चर्चा का विषय है विधानसभा के चुनाव। हाल ही में केंद्रीय विधान चुनाव आयोग ने पांच राज्यों में चुनाव के नतीजे घोषित किए हैं, जिनमें पांच राज्य उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा, मणिपुर, पंजाब ये हैं, ये पांच राज्य हैं जहां हम जो केंद्रीय निर्वाचन आयोग है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, भारतीय निर्वाचन आयोग ने यहाँ पर ये अपने परिणाम यानी इलेक्शन जो रिजल्ट है उन्हें डिक्लेयर किया गया है। अब थोड़ा एक दृष्टि डालते हैं विधानसभा के बारे में, ठीक है। अगर हम बात करें विधानसभा की तो भारतीय संविधान का जो छठवां भाग है यानी पार्ट सिक्स, पार्ट सिक्स में राज्यों के विधानसभा के बारे में चर्चा की गई है हमारे संविधान में। Constitution of India part six is telling about the legislative assembly of the state, okay. अगर आर्टिकल्स की बात करें तो इसमें आर्टिकल एक सौ अड़सठ से लेकर 212 तक विधानमंडल के संगठन का बात करी गई है कि आर्टिकल एक सौ अड़सठ से 212 तक ये सभी चर्चाएं की गई हैं कि हर राज्य का एक विधानमंडल होगा और उसकी क्या-क्या प्रक्रियाएं रहेंगी, कैसे कैसे विधानसभाओं का गठन होगा, किस का और जहां विधान परिषद है उनका क्या प्रावधान है, इन सभी के बारे में आर्टिकल एक सौ अड़सठ से 212 तक सभी प्रावधान है। इनका कार्यकाल क्या रहेगा, क्या प्रक्रियाएं होंगी, कितने समय तक रहेंगे, इन सभी के बारे में एक सौ अड़सठ से लेकर 212 तक चर्चा करी गई है। अब देखते हैं थोड़ा विधानसभा, विधान परिषद के बारे में। विधानसभा के बारे में हमने देख लिया, विधान परिषद के बारे में देख लेते हैं। विधान परिषद की अगर हम बात करें यानी लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात करें, जो विधानसभा होती है, जो विधानमंडल होता है, विधानमंडल, विधानमंडल में दो, विधानमंडल दो पार्ट्स में डिवाइड होता है। एक होता है विधानसभा, यानी दो चीजों से मिलकर बनता है विधानमंडल, विधानसभा से, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली, लेजिस्लेटिव असेंबली, और दूसरा होता है विधान परिषद, विधान परिषद जिसे हम बोलते हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल, लेजिस्लेटिव काउंसिल। अब ये दो चीजों से मिलकर बनता है आपका विधानमंडल, जो कि आर्टिकल 168 से 212, टू थाउजेंड, सॉरी, 212 तक इसकी पूरे की चर्चा की गई है। अब प्यारे मित्रों क्या है कि किसी किसी राज्य के विधानमंडल में द्विसदनात्मक प्रणाली है, यानी किसी किसी में तो विधानसभा और विधान परिषद दोनों हैं और किसी किसी में सिर्फ विधानसभा ही है, ओके, विधान परिषद नहीं है। हमारे भारत में सभी जो जितने भी राज्य हैं उनमें किन किन राज्यों में विधान परिषद है हम एक बार देख लेते हैं। पहले इसमें सातवां राज्य, अभी तक सिर्फ छह में है, पहले एक सातवां राज्य हुआ करता था जिसका नाम था जम्मू कश्मीर, जो कि अब राज्य का दर्जा नहीं है, तो इसीलिए वहां की विधान परिषद भी भंग हो चुकी है। अब सिर्फ छह राज्य बचे हैं जहां पर विधान परिषद यानी लेजिस्लेटिव काउंसिल है, और वो छह राज्य हैं आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र और कर्नाटक। यानी ये छह राज्य हैं जहां पर सिर्फ ये सिर्फ छह राज्यों में विधान परिषद का प्रावधान है, सिर्फ छह राज्यों में द्विसदनात्मक प्रणाली है विधानमंडल में, ठीक है। यानी यहाँ की जो विधानमंडल है वो विधानसभा और विधान परिषद दोनों से मिलकर बनता है। अब थोड़ा चर्चा कर लेते हैं जो अभी परिणाम आए उनके। चर्चा का विषय ये मैं आपको बता चुका हूं। अब देखो थोड़ा और देख लेते हैं। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ कहता है कि प्रत्येक राज्य में एक विधानमंडल होगा जो विधानसभा या और विधान परिषद के द्वारा राज्यपाल से मिलकर बनेगा, यानी राज्यपाल जिसका गठन करेगा, ठीक है, जिसमें विधान परिषद और विधानसभा दोनों हो सकती है। किसी किसी राज्य में विधानसभा ही है, किसी किसी राज्य में विधान परिषद ही है। सर आप लड़की एकड़ी पी रखे हैं कि मतलब समझा नहीं मैं। सूरज यादव आप क्या बोल रहे हैं? एक सौ अड़सठ हमारा जो आर्टिकल है एक सौ अड़सठ वो कहता है कि प्रत्येक राज्य में विधानमंडल होगा जो कि विधान परिषद और विधानसभा से मिलकर बना होगा। कुछ राज्यों में विधानमंडल है और किस कोई कोई राज्य में विधान परिषद भी है, जिसकी अब आप चर्चा कर चुके हैं। संविधान में विधानसभा की जो सीटें हैं उनकी अधिकतम संख्या 500 है और न्यूनतम 60 है, यानी अधिकतम संख्या 500 हो सकती है, किसी भी राज्य के विधानसभा की संख्या 500 हो सकती है और किसी भी राज्य के मिनिमम कम से कम 60 हो सकती है। लेकिन कुछ इसके अपवाद भी हैं। क्या बताया है हमारे संविधान में बताया गया है कि विधानसभा की कम से कम संख्या कितनी होनी चाहिए, 60। लेकिन सिक्किम में 32, मिजोरम में 40 और गोवा में 40, इन दोनों में ये दोनों इस चीज के अपवाद हैं कि यहाँ पर विधानसभा की सीटों की संख्या 60 से भी कम है, ठीक है। अब देखते हैं इसके कार्यकाल की बात। तो विधानसभा का जो कार्यकाल होता है वो प्रथम अधिवेशन यानी जो पहला सत्र आयोजित किया जाएगा विधानसभा में, उसको लेकर वहां से फिर 5 साल के लिए होता है, यानी पहले अधिवेशन से लेकर आगे आने वाली 5 साल तक के लिए कार्यकाल होता है। ऐसा नहीं है कि जैसे मान लीजिए अभी इलेक्शन हुआ है 10 मार्च को, 10 मार्च को रिजल्ट आया है 10 मार्च 2022 को, है ना, तो अब 5 साल आगे कब होंगी, 10 मार्च 2027, यानी 10 मार्च 2027 को इलेक्शन हो जाना चाहिए। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। क्या कंसिडर किया जाएगा, जो पहला अधिवेशन होगा, अभी जो राज्यों का पहला पहला अधिवेशन होगा वहां से फिर आगे आने वाली 5 साल काउंट की जाएंगी। ओके, अब थोड़ा बात कर लेते हैं रिजल्ट की, क्या क्या परिणाम रहा है, कौन हारा है, कौन जीता है, किसे मायूसी मिली है और किसे खुशखबरी मिली है। उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश में सीटों की संख्या 403 है। वहां भारतीय जनता पार्टी को 273, भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी, भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी सहयोगी इन दोनों को मिलाकर 273 सीटें मिली हैं। samajwadi party और उसके सहयोगी को 125 सीटें मिली हैं। कांग्रेस को सिर्फ 2 सीटें मिली हैं। बहुजन समाज पार्टी को 1 सीट मिली है। वही अन्य या हम बोल सकते हैं निर्दलीय जो होते हैं उन्हें 2 सीटें मिली हैं। ठीक, ये थी उत्तर प्रदेश की बात। वही अगर हम बात करें उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड में सीटों की संख्या 70 है यानी 70 है और यहाँ भारतीय जनता पार्टी को 47 यानी 47 सीटें मिली हैं। कांग्रेस को 19 सीटें मिली हैं, बहुजन समाज पार्टी को 2 सीटें मिली हैं, वही अन्य को भी वहां 2 सीटें मिली हैं। ठीक है, ये चर्चा हमने करी उत्तराखंड की। वही बात करें पंजाब की, उड़ता पंजाब नहीं, अपना सिंपल वाला पंजाब, सीटों की संख्या वहां पर 117 है। आम आदमी पार्टी को वहां 92 सीटें मिली हैं और शिरोमणि अकाली दल को 4 सीटें मिली हैं। दूसरी सबसे बड़ी जो पार्टी है कांग्रेस, वहां उसे 18 सीटें मिली हैं। बहुजन समाज पार्टी ने अपना खाता खोला है और एक रन बनाया यानी एक सीट मिली है। भारतीय जनता पार्टी 2 पर आउट हुई है यानी 2 सीटें उसे मिली हैं। ओके, सेंचुरी लगाने की कगार में थी आम आदमी पार्टी जो कि नहीं लगा पाई है। गोवा की बात करें तो गोवा में सीटों की संख्या 40 है प्यारे मित्रों। यहाँ भारतीय जनता पार्टी को 20 सीटें मिली हैं, कांग्रेस को 11 सीटें मिली हैं, आम आदमी पार्टी को सिर्फ 2 सीटें मिली हैं और अन्य को 7 सीटें मिली हैं। गॉट इट।
सर बोर्ड का कलर से मैं कंफ्यूज था। ओके, कोई नहीं, ये आज टेक्सचर यूज़ किया गया है जिसमें लकड़ी वाला डाला गया है। हाँ, विजय मतलब वो सहयोगियों के साथ मिलकर बनी है, ठीक है। चलिए, और अगर हम बात करते हैं मणिपुर की, मणिपुर में भी इलेक्शन हुए हैं, तो इसमें होगा ना मणिपुर वाला। अच्छा, मणिपुर का परिणाम जो आया है उसमें लिखा नहीं है तो मैं लिख देता हूँ। मणिपुर में जो इलेक्शन जो रिजल्ट रहा है उसमें सीटों की संख्या 60 है, आपकी सीटों की संख्या 60 है, टोटल सीटें 60 हैं। और वहाँ बीजेपी, मैं शॉर्ट में लिख दूंगा, बीजेपी भारतीय जनता पार्टी को 32 सीटें मिली हैं, ठीक है, भारतीय जनता पार्टी को 32 सीटें मिली हैं। और नेशनल पीपल्स पार्टी है यहाँ पर एक, नेशनल पीपल्स पार्टी है, उसे आपकी सीटें मिली हैं लगभग 7, ठीक है, 72 नहीं, 7 सीटें मिली हैं। वही जेडीयू, जनता दल यू, जेडीयू को आपकी सीटें मिली हैं 6, कांग्रेस को 5, कांग्रेस को 5 और अन्य मैं यहाँ लिख देता हूँ अदर, अन्य को जो सीटें मिली हैं वो 10, यानी वहाँ की क्षेत्रीय पार्टियां हैं उन्हें 10 सीटें मिली हैं।